नमस्कार, मैं हूं शिवांगी, आप सबों का स्वागत है Bihari Media में। तो चलिए जानते हैं पंद्रह बड़ी खबरों को विस्तार से। नीतीश ने दी अटल बिहारी वाजपेयी को श्रद्धांजलि, पूर्व पीएम को लेकर कह दी बड़ी बात। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की पुण्यतिथि के अवसर पर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित करने बुधवार को दिल्ली पहुंचे। अटल बिहारी वाजपेयी के स्मारक सदैव अटल पर नीतीश कुमार ने पुष्प अर्पित कर पूर्व पीएम को श्रद्धांजलि दी। बता दें कि वाजपेयी मंत्रिमंडल में नीतीश कुमार ने मंत्री के रूप में काम किया था। पूर्व पीएम को श्रद्धांजलि देने के बाद नीतीश कुमार ने मीडिया के साथ बातचीत के दौरान कहा कि आप जानते ही हैं, जब उनका अंतिम संस्कार हुआ तब तो हम यहाँ मौजूद थे। बीच में कोरोना का दौर आ गया, आज जाकर हमको मौका मिला तो हम आए हैं। नीतीश कुमार ने आगे कहा कि वो हमें बहुत प्रेम करते थे, इज्जत करते थे और हम कभी इस बात को भूल नहीं सकते हैं कितना उन्होंने मुझे काम दिया है, किस तरह वो सब कुछ करते थे, प्रेम करते थे। सब दिन जब वह तक वह रहे, जब बिहार में हम मुख्यमंत्री बने तो बनाने के लिए वो थे। बिहार बोर्ड की जेईई नीट की तैयारी के लिए फ्री कोचिंग के लिए रजिस्ट्रेशन शुरू, 27 अगस्त को परीक्षा। बिहार बोर्ड मेडिकल कॉलेजों में एडमिशन के लिए जाने वाले एंट्रेंस टेस्ट और इंजीनियरिंग कॉलेजों के लिए जाने वाले एंट्रेंस टेस्ट के लिए फ्री कोचिंग करा रहा है। इसके लिए आवेदन 14 अगस्त से शुरू हो गए हैं। आवेदन की आखिरी तारीख 21 अगस्त 2023 है। जो उम्मीदवार आवेदन करेंगे उनके एडमिट कार्ड दो तेईस अगस्त को जारी कर दिए जाएंगे। फिर 27 अगस्त को परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। कोचिंग के साथ ही स्टूडेंट्स को फ्री में रहने और विभिन्न सुविधाएं भी दी जाएगी। इसके लिए बिहार बोर्ड ने विज्ञप्ति जारी की है। विज्ञप्ति और रजिस्ट्रेशन के लिए उम्मीदवार H T T P coaching dot Bihar board online dot com पर जाकर नोटिफिकेशन पढ़ सकते हैं। इसके अलावा इसमें आवेदन के लिए भी लिंक नीचे दिया गया है। इस फ्री कोचिंग के लिए स्टूडेंट्स को एक लिखित परीक्षा के माध्यम से चयन किया जाएगा। बिहार बोर्ड की इस फ्री कोचिंग के लिए वही उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं जिनके लिए बारहवीं साइंस और मैथ साइंस में कम से कम 80 मार्क्स है, दोनों मिलाकर 200 अंक है या दोनों में मिलाकर कम से कम 170 अंक है। लोकसभा चुनाव 2024 के लिए बिहार में कांग्रेस का अहम बैठक, बिहार इकाई के नेताओं को खड़गे का बुलावा। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने गुरुवार को चुनावी तैयारियों की समीक्षा को लेकर दिल्ली में एक अहम बैठक बुलाई। इस बैठक में बिहार कांग्रेस के सभी विधायकों और विधान पार्षदों के अलावा कांग्रेस के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष, वर्तमान प्रदेश अध्यक्ष और कई पूर्व सांसद भी शामिल होंगे। बैठक में 2024 लोकसभा चुनाव को लेकर के रणनीति तैयार होगी। बिहार कांग्रेस अध्यक्ष अखिलेश प्रसाद सिंह ने पटना में पत्रकारों को ये जानकारी दी। उन्होंने बताया कि लोकसभा चुनाव को लेकर समीक्षात्मक बैठक के लिए राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी जी ने 30 से 32 सीनियर नेताओं को बुलाया है। जहां तक सीटों की दावेदारी का सवाल है तो बिहार कांग्रेस की ओर से कोई दावा नहीं किया जा रहा है। हाईकमान जो भी जिम्मेदारी देगा उस पर हम लोग मिलकर काम करेंगे। बाकी दिल्ली से लौटने के बारे में विस्तार से जानकारी दे पाएंगे।
नीतीश खड़गे, राहुल गांधी और केजरीवाल से मिलेंगे। मुंबई में मीटिंग से पहले सक्रिय हुए बिहार सीएम। खबर है कि नीतीश कुमार दिल्ली में अरविंद केजरीवाल के अलावा कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, राहुल गांधी समेत कई अन्य विपक्षी नेताओं से मुलाकात कर सकते हैं। संसद से ट्रांसफर पोस्टिंग अध्यादेश पारित होने के बाद नीतीश कुमार पहले नेता है जो अरविंद केजरीवाल से मिलने जा रहे हैं। केजरीवाल के अलावा नीतीश कुमार की कांग्रेस सांसद राहुल गांधी से भी मुलाकात होने की उम्मीद है। बेंगलुरु में हुए विपक्ष की बैठक के बाद दोनों नेताओं के बीच ये पहली मुलाकात है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद राहुल गांधी ने उसी दिन पटना में आरजेडी प्रमुख लालू प्रसाद यादव से मुलाकात की थी। इस दौरान ये खबर उड़ी कि राहुल गांधी ने नीतीश कुमार को साइडलाइन कर दिया। मुंबई में इकतीस अगस्त को एक, एक सितंबर को होने वाले विपक्ष की बैठक से कुछ दिनों पहले नीतीश कुमार दिल्ली पहुंचे हैं। राजधानी राजनीतिक जानकार बताते हैं कि इस दौरान यदि कांग्रेस नेताओं के साथ नीतीश कुमार की मुलाकात होती है तो संयोजक पद से जुड़े मुद्दे पर चर्चा हो सकती है। आज से हड़ताल पर रहेंगे बिहार के मुखिया, सुरक्षा और वेतन भत्ते में बढ़ोतरी की मांग को लेकर धरना प्रदर्शन। बिहार में पंचायतों का मुखिया बुधवार को हड़ताल पर चले गए हैं। राज्य भर के मुखिया आज यानी 16 से 31 अगस्त तक सरकारी कार्य का बहिष्कार करेंगे। ये लोग वेतन भत्ते में बढ़ोतरी, सुरक्षा समेत अन्य मांगों को लेकर 16 दिन तक हड़ताल पर रहेंगे। 22 अगस्त को प्रखंड स्तर और 29 अगस्त को जिला मुख्यालयों पर धरना प्रदर्शन भी किया जाएगा। दरअसल राज्य में आज ग्राम पंचायतों के मुखिया नीतीश कुमार और केंद्र की मोदी सरकार दोनों के खिलाफ हड़ताल कर रहे हैं। बिहार मुखिया महासंघ के नेता नेतृत्व में ये हड़ताल बुलाई गई है। संघ के पदाधिकारियों ने बताया कि हड़ताल के पहले चरण में सभी मुखिया सरकारी कामकाजों का बहिष्कार करेंगे। अगर फिर भी सरकार नहीं मानी तो धरना प्रदर्शन किया जाएगा। इसके बाद आगे की रणनीति बनाई जाएगी। बीस रुपए में बोरा बेचेंगे बिहार के सरकारी स्कूल के हेडमास्टर, शिक्षा विभाग ने कहा, बोरा बेचकर पैसे को सरकारी खजाने में जमा करो। बिहार के सरकारी स्कूलों के हेडमास्टरों का नया टास्क मिला है बीस रुपए प्रति बोरा के हिसाब से बोरा बेचने का। बोरा न सिर्फ बेचना है बल्कि उस पैसे को बड़े जतन को सर, सरकारी खाते में जमा कराना है। हेडमास्टर पैसे को जिला में भेजेंगे और फिर जिला स्तर पर सारे पैसे को सरकारी खजाने में जमा कराया जाएगा। राज्य सरकार के शिक्षा विभाग ने ये फरमान जारी किया है। हेडमास्टर बोरा बेच रहे हैं या नहीं, इसकी निगरानी भी की जाएगी। वैसे शिक्षा विभाग ने पहले हेडमास्टर को बोरा बेचने का काम दिया था। दरअसल राज्य के हर स्कूल में मिड डे मील के लिए अनाज जाता है। अनाज जिस बोरे में रख कर भेजा जाता है उसे हेडमास्टर को भेजने का टास्क दिया जाता है। देश के 100 शहरों में दौड़ेगी दस हजार नई इलेक्ट्रिक बसें, सत्तावन हजार करोड़ के प्रोजेक्ट को मोदी कैबिनेट की मंजूरी।
देश में परिवहन व्यवस्था को सुधारने के लिए मोदी सरकार ने बड़ा कदम उठाया है। सरकार ने 100 शहरों में इलेक्ट्रिक बसें चलाने का फैसला लिया है। मोदी कैबिनेट ने इसके लिए संतावन हजार करोड़ रुपए की मंजूरी दे दी है। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने ये जानकारी दी। उन्होंने कहा कि इसके तहत देश भर में दस हजार नई इलेक्ट्रिक बसें चलाई जाएगी। अनुराग ठाकुर ने कहा कि पीएम मोदी के नेतृत्व में आज केंद्रीय मंत्री की बैठक हुई। मीटिंग में पीएम ई बस सेवा को मंजूरी दे दी गई है। इस पर संतावन हजार छह सौ तेरह करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। देश भर में लगभग दस हजार नई इलेक्ट्रिक बसें उपलब्ध कराई जाएगी। अनुराग ठाकुर ने कहा कि संतावन हजार छह सौ तेरह करोड़ से में से बीस हजार करोड़ केंद्र सरकार देगी। इस योजना में तीन लाख और उनसे ज्यादा की जनसंख्या वाली शहरों को कवर किया जाएगा। केंद्रीय मंत्री ने कहा कि दस हजार नई इलेक्ट्रिक बसों पीपीई पीपीपी मॉडल के तहत चलाई जाएगी। लोकसभा चुनाव का सर्वे चौंकाने वाले आए आंकड़े, बिहार में महागठबंधन को बढ़त बिगड़ सकता है एनडीए का जायका। बिहार में सालों तक सत्ता की कांग्रेस के हाथ में रही, फिर सियासी चक्र ऐसा घूमा कि कांग्रेस का सामाजिक आधार खिसक कर राजनीति के हाशिए पर चला गया और शुरू हुआ गठबंधन का दौर। अभी बिहार में महागठबंधन की सरकार है। बिहार चुनाव में कौन दल किस पर भारी पड़ेगा को लेकर दो सर्वे के रिपोर्ट जारी हो चुके हैं। टीएनएन सर्वे और इंडिया टीवी सीएनएक्स सर्वे। टीएनएन सर्वे के अनुसार महागठबंधन को 16 से 18 सीटें मिल सकती है, जबकि एनडीए को 22 से 24 सीटों पर संतोष करना पड़ सकता है। वहीं सीएनएक्स सर्वे के अनुसार राजद को सात सात मिलती सात सीट मिलती दिख सकती है तो भाजपा को 20 सीट मिल सकता है। सीएनएक्स सर्वे के अनुसार जदयू को सात सीट मिल सकता है, वहीं कांग्रेस को दो सीटें मिलने की उम्मीद है। सीएनएक्स सर्वे के अनुसार बात एलजेपी are की करें तो उनको दो सीट और आरएलजेपी को एक सीट और हम को एक सीट मिलती दिख रही है। बिहार में बढ़े आई फ्लू के मरीज, इन जिलों में 35 फीसदी लोग संक्रमित। बिहार में आई फ्लू के मरीजों में तेजी से बढ़ोतरी हुई है। कई लोग इससे पीड़ित हैं। मुजफ्फरपुर जिले में 35 फीसदी लोगों को आई फ्लू हो गया है। इससे सबसे अधिक 20 फीसदी युवा शामिल है। आई फ्लू के मामले में तेजी से बढ़ने के बाद स्वास्थ्य विभाग सजग हो गया है। अब तक की रिपोर्ट के अनुसार जिले के 35 प्रतिशत लोगों को आई फ्लू हुआ है। इसमें सबसे अधिक 20 प्रतिशत युवा शामिल है, जबकि 10 प्रतिशत पैंतालीस साल के उम्र के लोग शामिल है। बता दें कि सबसे कम पाँच प्रतिशत बच्चों को आई फ्लू हुआ है। नीति व आकर्षक रूप में होगा माउंटेन मैन दशरथ मांझी महोत्सव का आयोजन। गया माउंटेन मैन दशरथ मांझी महोत्सव का आयोजन भव्य आकर्षक रूप से किया जाएगा। आगामी 17 अगस्त 2023 को दशरथ मांझी महोत्सव का आगाज होने वाला है। जिला पदाधिकारी ने बताया कि बिहार सरकार के निर्देश के आलोक में दशरथ नगर में 36 लाख रुपए की लागत से जलापूर्ति योजना का कार्य करवाया गया है।
बिहार में मंडराया बाढ़ का खतरा, कोसी ने तोड़ा 35 सालों का रिकॉर्ड, मंत्री ने दी अलर्ट रहने की सलाह। बिहार के कोसी क्षेत्रों में एक बार फिर से बाढ़ का अलर्ट जारी किया गया है। कोसी नदी में 35 साल पुराना रिकॉर्ड तोड़ दिया है। कोसी बराज से छह लाख बासठ हजार क्यूसेक पानी छोड़ा गया है, जिससे इलाकों में भारी तबाही आ सकती है। साथ ही इससे कोसी नदी के जलस्तर में वृद्धि की संभावना है। ऐसे में सुपौल डीएम ने जिले के सभी मुखिया को फोन कर अलर्ट कर दिया है। तटबंध के भीतर बसे लोगों को इलाका खाली करने का निर्देश दिया गया है। वहीं तटबंध के आसपास के लोगों को भी सचेत करते हुए सभी सीओ और जल संसाधन विभाग के अधिकारियों को 24 घंटे क्षेत्र में बने रहने और तटबंधों की निगरानी का निर्देश दिया गया है। इस बीच जल संसाधन मंत्री संजय झा ने ट्वीट कर लोगों को बाढ़ के खतरे से सचेत रहने और जरूरत पड़ने पर टोल फ्री हेल्पलाइन नंबर पर संपर्क करने की अपील की। विभाग की ओर से जारी टोल फ्री नंबर एक आठ जीरो जीरो तीन चार पाँच छः एक चार पाँच है। ये दिन रात काम करेगा। बिहार में भारी बारिश का दौर थमा, दो दिन बाद फिर एक्टिव होगा मानसून, देखें मौसम पूर्वानुमान। बिहार में भारी बारिश का दौर फिलहाल थम गया है। दो दिन तक राज्य में तेज बारिश का पूर्वानुमान नहीं है। मौसम विभाग ने गुरुवार से मानसून के फिर से एक्टिव होने की संभावना जताई है। 17 अगस्त से राज्य के कुछ इलाकों में भारी बरसात का दौर फिर शुरू होगा। 16 अगस्त को भागलपुर, मुजफ्फरपुर, पूर्णिया समेत कुछ जिलों में हल्की बारिश की संभावना है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक 17 अगस्त को किशनगंज, कैमूर, रोहतास, जमुई और बांका जिले के कुछ इलाकों में झमाझम बारिश हो सकती है। वहीं 18 अगस्त को अररिया, किशनगंज, मधेपुरा, पूर्णिया और कटिहार जिले में बारिश का येलो अलर्ट जारी हुआ है। 15 और 16 अगस्त को किसी भी जिले में भारी बरसात और वज्रपात का अलर्ट नहीं है। हालांकि कुछ इलाकों में छिटपुट बरसात हो सकती है। से मिली आजादी, आज से पचास रुपए किलो मिलेगा टमाटर। केंद्र सरकार ने थोक बाजारों में कीमतों में गिरावट को ध्यान में रखते हुए एनसीसीएफ और नाफेड को 15 अगस्त से 50 रुपए प्रति किलोग्राम खुदरा मूल्य पर टमाटर बेचने का निर्देश दिया है। दोनों एजेंसियों की ओर से प्रमुख खपत केंद्रों के जरिए खुदरा उपभोक्ताओं को लगातार टमाटर की बिक्री की जा रही है। इसमें एनसीआर, जयपुर, कोटा, लखनऊ, कानपुर, वाराणसी, प्रयागराज, पटना, मुजफ्फरपुर, आरा, बक्सर शामिल है। कमजोर हुआ मानसून, बारिश के लिए तीन दिनों तक करना होगा इंतजार। बिहार में अब अगले तीन दिनों तक मानसून थोड़ा कमजोर रहने वाला है। अब लोगों को तीन दिन बाद झमाझम बारिश देखने को मिलेगा। मौसम विभाग के अनुसार सूबे में 13 से 16 अगस्त तक मानसून की गतिविधियां थोड़ी कमजोर रहेगी।
17 अगस्त से राज्य के कई जिलों में झमाझम बारिश के आसार फिर से बन रहे हैं। दरअसल बिहार में मानसून को लेकर गुजर रही ट्रफ रेखा फ़िलहाल बिहार से दूर होती नज़र आ रही है। इस लिहाजा से पूरे बिहार में बारिश के लिए लोगों को तीन दिन का इंतज़ार करना पड़ सकता है। हालाँकि कहीं कहीं बारिश का नज़ारा देखने को मिल सकता है। इधर राज्य में सर्वाधिक वर्षा निर्मली में तिरासी मिमी हुई। अभी मानसून ट्रफ का पश्चिमी छोर हिमालय की तलहटी की ओर है, जबकि इसका पूर्वी छोर बहराइच, सीतामढ़ी, किशनगंज से होकर मणिपुर तक है।